एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक जादुई बगीचा था जहां हर प्रकार की सब्जियां उगती थीं। वहां आलू, टमाटर, गाजर, मटर, पालक और कई अन्य सब्जियां थीं। वे सब एक दूसरे के अच्छे दोस्त थे और मिलजुल कर रहते थे। एक दिन बगीचे में एक छोटा बच्चा राहुल आया। वह सब्जियों को देखकर बहुत खुश हुआ, लेकिन उसने कहा, मुझे तो सिर्फ आलू और टमाटर पसंद हैं, बाकी सब्जियां मुझे अच्छी नहीं लगती। यह सुनकर सब्जियां उदास हो गईं। तभी जादुई बगीचे की परी प्रकट हुई और उसने राहुल से कहा, राहुल, क्या तुम जानते हो कि हर सब्जी का अपना महत्व है? चलो मैं तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ। एक बार की बात है, एक गांव में एक राजा रहता था। राजा बहुत बीमार हो गया और कोई भी दवा उसे ठीक नहीं कर पा रही थी। तब एक बुद्धिमान वैद्य ने राजा को सलाह दी कि वह हर दिन अलग-अलग सब्जियां खाए। राजा ने वैद्य की बात मानी और हर दिन आलू, टमाटर, गाजर, मटर, पालक और अन्य सब्जियां खाने लगा। कुछ ही दिनों में राजा की सेहत में सुधार होने लगा और वह पूरी तरह से ठीक हो गया। राहुल ने परी की कहानी सुनी और समझ गया कि हर सब्जी का अपना महत्व है। उसने वादा किया कि वह अब हर सब्जी खाएगा और अपनी सेहत का ध्यान रखेगा। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हर सब्जी का अपना महत्व है और हमें सभी सब्जियां खानी चाहिए ताकि हम स्वस्थ और तंदुरुस्त रह सकें। धन्यवाद दोस्तों इस कहानी को सुनने के लिए। अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। अगर आप और भी ऐसी ही मजेदार और शिक्षाप्रद कहानियां सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर बने रहें। जल्दी ही मिलते हैं एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए खुश रहें और सीखते रहें।